Jharkhand Vidhansabha का शीतकालीन सत्र आज से शुरू हो रहा है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और सत्र के हंगामेदार होने के पूरे आसार बने हुए हैं। झारखंड में लगातार जिस तरह से आपराधिक गतिविधियां बढ़ रही है, हाल ही में हुए रूबी का हत्याकांड को लेकर विपक्ष हंगामा कर सकता है। 23 दिसंबर तक झारखंड विधानसभा का ये शीत सत्र चलेगा और इस सत्र के हंगामेदार होने के आसार बने हुए हैं। विपक्ष विभिन्न मुद्दों को लेकर सत्ता पक्ष को घेरने की पूरी तैयारी कर चुका है, तो सत्ता पक्ष की ओर से भी विपक्ष के आरोपों का जवाब देने की तैयारी की जा चुकी है। झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र आज से शुरू होगा। सत्र से पहले सत्ता पक्ष और विपक्ष ने अपनी अपनी रणनीति तैयार की है और इससे पहले सर्वदलीय बैठक भी बुलाई गई ताकि विधानसभा के शीतकालीन सत्र की कार्यवाही सुचारू रूप से संचालित हो सके, हंगामे की भेंट न चढ़े विधानसभा का यह शीतकालीन सत्र। लेकिन सत्ता पक्ष को घेरने की विपक्ष ने तैयारी पूरी कर ली है, तो दूसरी ओर विपक्ष के हमलों का जवाब देने के लिए भी सत्ता पक्ष की ओर से तैयारी की गई है। वहीं इस शीतकालीन सत्र में कई महत्वपूर्ण विधेयक भी विधानसभा के पटल पर रखे जाएंगे, जिसको लेकर भी सरकार ने तैयारी की है। सत्ता पक्ष की ओर से इस विषय को लेकर भी तैयारी की गई है। बढ़ते आपराधिक मामले, नियुक्तियों से जुड़े मामले और जिस तरह से हेमंत सोरेन सरकार ने कुछ लोकलुभावन फैसले लिए थे और उन फैसलों में अड़ंगा लगा है और ऐसे में सरकार द्वारा युवाओं को भ्रमित करने का भी विपक्ष की ओर से आरोप लगाया जाता रहा है। तो इन तमाम विषयों को लेकर विपक्ष का हंगामा देखने को मिलेगा।